और साफ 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 शब्दों में कहा, बटोगे तो कटोगे, अब न बटेंगे और न कटेंगे। और आपके नेता कहते हैं राहुल की जाति पूछना असंवैधानिक है। तो भैया हिंदुओं की जाति पूछना संवैधानिक नहीं है क्या? जब जातियों में हमें बांट रहे थे तब आपकी आपकी आंखें कहाँ खुली थी? हिंदुओं को बांटने की बात करते थे, तभी तो अयोध्या जैसे पावन स्थल पर दलित बिटिया का बलात्कार हो जाता है, क्योंकि उन्होंने हिंदुओं को बांटने का काम किया। साहब
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv, मैं आपके साथ शिवम चौबे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का एक बड़ा बयान आया जब उन्होंने पूरे देश के हिंदुओं को एक संदेश दिया और संदेश में उन्होंने कहा, अगर बटोगे तो कटोगे। अब इस बात को किस तरीके से जनता देख रही है, क्या विपक्षी जो आरोप लगा रहे हैं कि yogi adityanath देश में बंटवारा करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम एकता के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं, इस पर जनता की राय लेंगे हम। इस समय मौजूद हम कैनॉट प्लेस में और जनता से राय लेंगे। सर, किस तरीके से देख रहे हैं, बटोगे तो कटोगे, क्या ये बयान सही है मुख्यमंत्री का?
बिल्कुल सही है। और बाबा ने आंखें खोल दी हिंदुओं की और साफ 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 शब्दों में कहा, बटोगे तो कटोगे, अब न बटेंगे और न कटेंगे। आज जो कह रहे हैं कि हिंदू मुस्लिम में खाई भरने का प्रयास चल रहा है, आज उनको हिंदू याद आ गए, आज उनको हिंदुओं की चिंता हो गई, आज वो हिंदुओं को बांटने की बात कर रहे हैं। पहले वही लोग जातियों की बात करते थे, हिंदुओं की बात नहीं करते थे। पहले वो लोग जातियों की बात करते थे, हिंदुओं के बंटवारे की बात करते थे, हिंदुओं को बांटने की बात करते थे। तभी तो अयोध्या जैसे पावन स्थल पर दलित बिटिया का बलात्कार हो जाता है, क्योंकि उन्होंने हिंदुओं को बांटने का काम किया साहब। तभी तो कन्नौज में बिटिया का बलात्कार हो जाता है, क्योंकि वो लोग हिंदुओं को बांटने में सफल रहने का उन्होंने काम किया। तभी तो बंगाल की धरती पर डॉक्टर बिटिया जो दूसरों के प्राण को बचाने का काम करती है, छत्तीस घंटे से अपनी पलकें उसने रोंदी नहीं, पलके उन्होंने मोंदने का काम नहीं किया, उसको किस तरह से नोचने का काम हुआ और उसको बचाने का प्रयास किन लोगों ने किया, वो पूरे देश की जनता के सामने है। आज उनको क्या, उनको चिंता हो रही है, कह रहे कि yogi adityanath जी बांटने की राजनीति करते हैं। अरे भैया, जब जातियों में हमें बांट रहे थे तब आपकी आपकी आंखें कहाँ खुली थी? जब राहुल गांधी जी गाड़ियों पे खड़े होकर आपके जैसे पत्रकारों का के सवालों का जवाब देने से पहले जब उनकी जातियां पूछते थे तब आप लोगों ने क्यों नहीं राहुल गांधी के ऊपर आरोप लगाया? जब राहुल जी से सदन के अंदर अनुराग ठाकुर जी ने जाति पूछी तो अखिलेश भैया खड़े होते हैं और कहते हैं जाति कैसे पूछी, और राहुल जी कहते हैं आपने मेरी जाति पूछी, मुझे गाली देने का काम किया। वाह अरे राहुल भैया वाह, हिंदुओं की जाति पूछो, लेकिन उससे पूछो, उससे उसका प्रमाण पत्र लो, उससे उसको गाली नहीं लगती क्या? और आपके नेता कहते हैं राहुल की जाति पूछना संवैधानिक है। तो भैया हिंदुओं की जाति पूछना संवैधानिक नहीं है क्या?
आपको किसने ठेका दिया हिंदुओं की जाति पूछने का? आपको किसने ठेका दिया कि आप जो हिंदुओं की जिस तरह से जातियां पूछने का काम करते हैं? एक बात बताइए, यही है ना इंदिरा गांधी जी लाल किले के ऊपर से भाषण देती है और कहती है हमें जातिवाद को हटाना है। और राहुल जी दो हज़ार सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ सैंतालीस में आप ही की पार्टी ने धर्म के नाम पर देश के टुकड़े किए थे और सत्तर पचहत्तर साल के बाद आप जातियों के नाम पर फिर से देश को बांटने का काम कर रहे हो। शर्म आनी चाहिए आपको।
ये तो इंदिरा जी का नारा भी था कि जात पे ना पात पे, वोट लगाओ हाथ पे, इंदिरा जी के नाम पे।
वही तो बात कर रहे हैं। राजीव जी ने ये कहा, इंदिरा जी ने कहा, नेहरू जी ने कहा, और राहुल जी कहते हैं, खड़े होके कहते हैं मैं जातिगत जनगणना करवाऊंगा लेकिन अपनी जाति नहीं बताऊंगा। राहुल जी आइए ना, पूछिए जाति, जाति बताएंगे, जाति प्रमाण पत्र भी देंगे, लेकिन राहुल जी अपनी जाति तो बताइए, अपनी जाति तो बताइए। तभी तो मेरे जो हमारे yogi adityanath जी ने कहा है बटोगे तो कटोगे। जैसे बंगाल में बिटिया को नोचा गया, जैसे कन्नौज में बिटिया को नोचा गया, जैसे अयोध्या में बिटिया को नोचा गया, एक चार साल की बच्ची का बलात्कारी सलमान, उसका एनकाउंटर उत्तर प्रदेश पुलिस, उत्तर प्रदेश की पुलिस ने आज अयोध्या में करने का काम किया। क्या माहौल दिखा रहे हैं हम ये? क्या इसलिए आप लोग विपक्ष में आए थे? क्या इसलिए आप लोग जीत का जश्न मना रहे थे? क्या इसलिए आप लोग मजबूत विपक्ष का दावा ठोक रहे थे? विपक्ष का रोल होता है सरकार की कमियों को गिनाना। अरे साहब, आपके नेता के जितने भी चाटुकार हैं, आपके संसद के सांसद प्रतिनिधि हैं, वही इस रेप कांड में फंसते नजर आ रहे हैं। क्या हो क्या रहा है, किस दिशा में आप देश को ले जा रहे हैं? इसलिए साहब देश जाग चुका है, उत्तर प्रदेश के एक एक महिला ही जाग चुकी है, उत्तर प्रदेश का युवा जाग चुका है, उत्तर प्रदेश की जनता जाग चुकी है। दो हज़ार सत्ताईस में ऐसा वोट के चोट से इनको जवाब देंगे, ये जो कभी नहीं हुआ वो इस बार दो हज़ार सत्ताईस में होगा। तख्ता पलट करके रख देंगे इन विपक्ष के नाम का।
अच्छा, बात ये भी चल रही है 2027 में बाबा ही दिल्ली संभालेंगे, क्या लग रहा है, कितनी सच्चाई है इस खबर में, और क्या आप चाहते हैं कि बाबा दिल्ली, दिल्ली की कुर्सी पर राज करें?
देखिए, दो हज़ार उनतीस तक नो वैकेंसी, जब तक मोदी जी चार सौ पार अपने बलबूते न कर ले एनडीए के माध्यम से, जब तक भाजपा अपने बलबूते तीन सौ सत्तर न पार कर ले, तब तक साहब नो वैकेंसी। मोदी जी के हाथ में देश सुरक्षित है और योगी जी के हाथ में प्रदेश सुरक्षित है। इसलिए योगी उत्तर प्रदेश की जनता अभी भेजना नहीं चाहती और देश की जनता मोदी को कहीं भेजना नहीं चाहती। और यही इन परिवारवादियों को दर्द है। पंद्रह साल से गुजरात में मुख्यमंत्री थे, हिला नहीं पाए। दस साल से प्रधानमंत्री थे, सौ साल पुरानी पार्टी मोदी जी का कुछ उखाड़ नहीं पाई साहब, उखाड़ नहीं पाई। सौ साल पुरानी पार्टी सौ का आंकड़ा भी नहीं छुपाई, उनके लिए शर्म की बात है। मोदी जी तो साठ साल के बाद ऐसे दूसरे शख्स हैं जो तीसरी बार प्रधानमंत्री बनकर आए हैं और लाल किले की प्राचीर से गरजा है, उन्होंने गरजने का काम किया, देश की जनता को संबोधित करने का काम किया, विकास के पैमाने के ऊपर बातें करने का काम किया। दो हज़ार तेईस में कहा था कि दो हज़ार चौबीस में लौटूंगा और चौबीस में लौटे हैं।
जो लोग ये लौटने का ना लौटने की बात कर रहे थे ना, आज उनके पेट में दर्द हो रहा है। अब वो आगे कब आगे की भविष्य की चिंता करे। और जो गठबंधन गठबंधन खेल रहे थे, जो गठबंधन गठबंधन खेल रहे थे ये डॉट डॉट वाले, अब गठबंधन की बात जाकर देखिए हरियाणा के अंदर गठबंधन का तालमेल देखिए, बंगाल के अंदर गठबंधन का तालमेल देखिए, बिहार के अंदर कैसा खेला उनकी पार्टी और उनके गठबंधन के मध्य में हो रहा है।
जिस तरीके से देखा आपने जनता की राय इस पूरे मुद्दे को लेकर जो बाबा का बयान सामने आया, उसमें जनता कहीं ना कहीं ये सहमति जता रही है कि देश भर में जिस तरीके से जातियों के नाम पर बांटा जा रहा है हिंदुओं को, कहीं ना कहीं योगी बाबा उसको एक अच्छे तरीके से हिंदू धर्म को एकजुट करने के लिए ये संदेश दे रहे हैं कि बटोगे तो कटोगे। अब आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट्स करके बताइए और तमाम ऐसी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे saugandh tv. धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।